रेम गर्ड हेमा मालिनी अब तक आपके बीश नजर आई होंगी जब भी तोनोंने बात अपने बारे में कही होगी बात उन्होंने अपने फिल्मे किस्तों के बारे में बताया हुए लेकिन फिल्मे किस्तों के अलावा हेमा मालिनी से जड़े कई ऐसे राज है जिससे लोग अब तक अंजान है छोटी उमर में ही बॉलेवर में संघर्ष के दिनों का सामना करने वाले हेमा मालिनी ने बतार डांसर आर्टिस्ट के तोर पर अपने जिंदगी की करियर में शुरुआत की लेकिन फिर उन्हें के इस तरह अपमान भी सहना परा इस तरह मुश्किल के दौर हेमा मालिनी को काफी दर्द दे चुके हैं आज हम जानेंगे इस प्रोग्राम में हेमा मालिनी के बारे में सतर साल की है मालिनी जो की अपने हस्बिन धर्मेंदर पर प्यार तो लुटाती है लेकिन धर्मेंदर से वो रहती है फिर भी दोर सतर साल की है मालिनी जो की धर्मेंदर के साथ दूसरी शादी को ले कार आलोचनाओं को भी सह चुकी है 70 साल की हेमावालिनी चुवाजभी बॉलुट के दिगज अभनेत्री होने के साथ बॉलुट के इंस्पायर करने के साथ पॉलिटिकल फिगर होने के नाते अक्सर लोगों के भी खास तौर पर यूओा के बीच इंस्पेरेशन बनी रहती है ऐसे में हेमा के जिन्दगी के दर्द भरे वो रास जिसका खुलासा हेमा ने किया था आईए हम चानते हमारे शो में शली ले चलते हूँ मैं आपकी होस्ट रिपती हेमा के जिन्दगी को सफर के तरह चोंके पिरान पुराने यादो से जोड़ी है बात के जाए अगर ब्रींगर्ड हेमा मालिनी की तो ये तो आप भी चानते हैं हेमा मालिनी बॉलिवड की कैसी अभिनित्री रही है जिन्गोंने हमीशा से अपनी बातें खुद ही कही है रुला देगे आपको ये वीडियो के किस वीडियो में हेमा मालिनी जो 70 साल की हो चुकी उन्होंने कुछ ऐसे एक खुला से किये हैं जो आपको रुला देंगे हेमा जुआ अस्तिगश अभिनित्री होने के साथ पॉलिटिकल लीडर भी है उन्होंने बॉलिवूर्ड में कितनी कड़ी महनत की किस तरह उन्होंने अफमान भी सहा था शोटी से उमर में जब उन्हें किसी काम से निकाला गया था कितनी ज़ादा तकलीफ में थी वो चिन्होंने डिप्रिशन से लेकर बात की बिमारियों में गंभीर बिमारी डिप्रिशन से लेकर कई और चीजों को लेकर तो आज हम जानेंगे कैसे 13 से 14 साल की उमर में हेमा मालिनी ने अपने काम को लेकर जो काफी मेहनत की उन्हें नकारा भी गिया था। कैसे उन्होंने अपना दर्दित शलकाया है जो की काफी टाइम पहले अपने बायोग्राफी बियॉंड दर ड्रीम गर्ल के लॉंच के मौके पर नसर आई जहां दिपिका पाद को खुद जो दूसरी ड्रीम गर्ल कहलाती है वो भी नसर आए जहां खुद ड्रीम गर्ल हेमा मालिनी ने दिपिका को आज की ड्रीम गर्ल बताया जिसे लॉंड की मौके पर होश्ट करती दिपिका नसर आई जहां हेमा की जिंदगी के कई राज भी सामने आए तो आईए जानते हैं बारे में। कि इंप हरुआ, कि वजय कैसे अचाझाई, वाँ नचेज से बखुआ हैं, कि वैज करने ऑने कांज। but I was not trained as an actress but just took a time chance and then started working and I was rejected so that point of time I never made I thought that I am going to become an actress I have to nothing was there in my mind just like that because my mother told me I said okay I will do it because I was a very obedient child but when I was rejected that point of time was terrible for me but I did not realize that is supposed to be the depression I didn't even know that but somewhere I was feeling very uncomfortable I thought but I was a dancer and I used to perform a lot of dance shows then I used to feel maybe the people who come to watch my show they will say oh ho this girl is removed she is being rejected so what is that to see her dance show you know maybe they will say that if I go out they will make fun of me I mean these are the thoughts came in my mind and on top of it my mother said now you have to prove it that you have to show that what you can do so that is where I took it as a challenge actually that depression I changed it there was no depression actually for me I will say you know because I was not knowing only thing I was little not happy about what is happening then then how I faced I wanted that there's a time I was really given a very spiritual help I automatically gained that and then talked to the Lord that you have brought me into this world and it is your duty to see that I do the best whatever reason I have come here you have made me here so I have to do that I have to become an actress so that motivated me to take it as a challenge and that's the time I was offered to do Sapnao Ka Savdagar and Raj Saab offered me that along with Anand Saswami who was the producer he is the one who gave me Dream Girl I was introduced as Dream Girl not Hema Malini I used to fight with him my name is Hema Malini why don't you announce that no no you are only Dream Girl okay you know then the whole story you know what happened I took it as a challenge and then I said I have to do my best so the failure actually became the stepping stone for gaining success I have been watching all Deepika's films I really love it the way she performs the way she looks very beautiful all your films are really nice and I can see the hard work how much you have put in the everything and you're really lucky to be working with such a wonderful director like Sanjay Leela Bansali also and you keep getting one of the other nice roles to play these historical characters is really nice and you have worked in Padmavati and Bajira Mustani with a very big budget your director is able to get that budget and I also worked in Razia Sultan which took around seven to eight years to complete because of financial problem and at the same time and at the same time same time I was working in Meera also that is also again historical background and that producer also did not have any budget without any budget we are doing royal sets and costumes and I can really remember now today that Bhanu Arthia who was designing my clothes only one was made and it used to make make it look like I'm wearing two three different dresses you know I must tell Sanjay sir this yes he has to learn this budget friendly and then and then what about my remuneration I really played the role of a beggar princess Meera you know end of the shooting so I used to look at the producer's hand so sometimes one envelope will come one small envelope so I used to take it as a real you know begging ball so it used to be just two thousand copies sometimes but I wanted to do that film and we did it and then the producer he wanted to create Rajasthan look he wanted many horses uh uh camel elephant sub chaiye tha usko lekin producer you know you can multiply by computer graphic you can multiply by computer graphic you can multiply by computer graphic जिससे हर कोई अंजान रहा हेमा पच्चपन से ही संगर्ष करती आई महनत करती आई शायद यही वजह है कि आज इस उमर में भी डांस को लेकर हमेशा हेमा की महबत गहरी देखने को मिली है साल की उमर में भी हेमा डान्स करती है और इसे लेकर आप अक्सर ही तारीफे सुनते होगे हेमा मालिनी की डान्स की तारीफ बिते कुछ समय पहले पॉलिटिकल लिडर सुश्मा स्वराज ने भी की थी हेमा मालिनी जो की अपने नृत्ति से लोगों का दिल जीते आई हैं चिन प्रिशन से खुद को बचाया था ये था हेमा मालिनी से जोड़ा वो कारिकरम जिसमें हमने आपको हेमा मालिनी के उसे इंटर्वियू से वाकीफ कराए जो की उनके बायोगापी Beyond the Dream Girl से जोड़ा है Dream girl बनने से पहले और dream girl बनने तक हेमा ने संगहर्ष के दिन कैसे कैसे खुद को strong बना कर रखा था depression का भी सामना करते रहे गई थी हेमा और अपने मा को लेकर हेमा का क्या कहना था कैसे उन्हें जब पाहर कर दिया गया था एक तांस शो को लेकर तो वो काफ़ी दुखी थी यह आपने जाना इसे के साथ जाना आपने हेमा मालुनी जो अक्सर मीडिया के सामने सक्त विहीविर को लेकर भी चर्चा में रही है वो हेमा आखिर क्यों इस उमर में भी बॉलूट की इंस्पिरेशन है टाइमलेस ब्यूटी जिना कहा जहता है वो हेमा मालुनी कैसे लोगों के लिए इंस्पिरेशन बन जाती है ये भी आपने जाना हेमा जो अपने दो बेटियों के साथ अपने जिन्दगी को आगे की तरफ लेकर जा रहे हैं आज भी डांस करने वाली हेमा जो की पॉलिटिकल लेडर होने के साथ बॉलोड के बड़े फिल्मों की रानी रह चुकी है अपने जमाने की जाना आपने उनके बारे में तो अब दीजिये मुझे इजाज़त लोटेंगे ऐसी ही बॉलोड के सितारों की पहानियस के साथ तब तक के लिए नमस्कार